हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियल आपका exampur में फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज का आपने टॉपिक देख लिया होगा, कल हमने स्टार्ट किया था टॉपिक Inequality, असमानता कल स्टार्ट की थी। आज हम इसी को कंटिन्यू करेंगे और आज टॉपिक को हम लोग वाइंड अप भी करेंगे। तो जल्दी से आप लोग सभी अपने फ्रेंड्स को, अ, शेयर कर दीजिए, जिसने, अ, हर जगह फेसबुक, व्हाट्सएप, और जिसने लाइक नहीं किया है वो लोग एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। कल जिसने नहीं सीखी थी उसके बाद वापस से एक मौका है, क्योंकि आज मैं वापस से हम लोग कल वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और फिर हम चलेंगे आगे की तरफ। स्टार्ट कैसे करेंगे हम लोग, पहले कल वाले क्वेश्चन लेके आएँगे, कुछ क्वेश्चन कल वाले होंगे और फिर हम लोग आज की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। तो जल्दी से आप सभी लोग अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दो और लाइक कर दो जिसने नहीं किया है। फिर हम स्टार्ट करें आज की क्लास को। ठीक है, very very good morning to all of you, सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जल्दी से आप लोग शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, फिर हम स्टार्ट करें आज का, अ, सेकंड पार्ट Inequality का पार्ट टू। Inequality का हम लोग नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं, पार्ट टू। पार्ट टू असमानता। क्या है? असमानता। कल जो क्वेश्चन हमने होमवर्क में दिए थे पहले हम वो क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद हम लोग आगे क्लास को कंटिन्यू करेंगे। बेटा क्वेश्चन की पीडीएफ इसलिए नहीं दी क्योंकि टॉपिक फिनिश नहीं हुआ था ना। आज टॉपिक फिनिश होगा तो आज मैं पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूँगी। ठीक है, आज टॉपिक फिनिश होगा तो आज आपको पीडीएफ मिल जाएगी। डेली डेली पीडीएफ थोड़ी दी जाती है, टॉपिक फिनिश होने के बाद पीडीएफ दी जाती है ना। तो आज टॉपिक फिनिश हो जाएगा, मैं पीडीएफ आपको अपलोड करवा दूँगी। ठीक है, शाम तक आपको पीडीएफ मिल जाएगी। जल्दी से सभी लोग अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दो जिसने नहीं किया है, और एक बार लाइक भी कर दो जिसने नहीं किया है। फिर हम स्टार्ट करें आज की क्लास को। जल्दी से सब लोग एक कर दीजिए। और कितने लोगों ने, सबसे पहले आप लोग ये चीज कमेंट कीजिए, कितने लोगों ने कल मैंने जो होमवर्क दिया था वो कितने लोगों ने किया था। जल्दी से एक बार ये कमेंट करो सभी लोग, कल कितने लोगों ने होमवर्क किया था जो मैंने आपको दिया था। वेरी गुड अनुराग केसरी, सुमित चौधरी, जल्दी से बताओ कितने लोगों ने आप जो होमवर्क दिया था मैंने कल आपको, कितने लोगों ने वो किया था। एटलीस्ट ट्राई किया हो, आंसर आया या हो ना आया हो, गलत हो सही हो, वो कोई मैटर नहीं करता। कितने लोगों ने एटलीस्ट ट्राई किया था। वेरी गुड आकाश बाजपेयी, राजलाल, टिकटॉक। बेटा आपने क्यों नहीं किया? देखो आप लोग होमवर्क जरूर किया करो, ये चीज मैं बार बार बोल रही हूँ, होमवर्क किया करो किया करो। क्यों? क्योंकि रिवाइज हो, जिससे कि जब तक चीजें रिवाइज नहीं होगी कोई भी चीज आपके दिमाग में नहीं बैठेगी, इसलिए आप लोग रिवाइज करते रहा करो।
वेरी गुड गुंजन चौधरी। अब स्टार्ट करते हैं कल वाले होमवर्क से ही, कल वाले होमवर्क क्वेश्चन से ही स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम लोग आज का lecture. Very good Mohammad Raj, Sushmita Srivastava, very good Gagandeep YouTuber, Kapil Kumar, Charu Yadav. बहुत अच्छी बात है जिसने ये क्वेश्चंस किए थे, क्वेश्चन रेगुलरली किया करो, उससे क्या होगा आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी और कुछ भी नहीं है। वेरी गुड हिमांशु सिंह, आपने क्वेश्चंस किए थे और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी किए थे, ये बहुत अच्छी बात है। बताओ, पहला, पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे ये रहा, M, M greater than S less than P, फिर है आपका के, उसके बाद हो गया दूसरा है J D is equals to C और लेस देन के। ये आपकी क्वेश्चन है, दो इक्वेशन है आपकी। पहला क्या है, C greater than P S less than D, M greater than J, P greater than J. ठीक है, ये चार है आपकी, वन टू थ्री और फोर। कल मैंने आपको क्या बोला था, जहाँ से मुँह खुला हुआ है वहाँ से स्टार्ट करेंगे। कैसे? अ, आपके ऑप्शन से। कहाँ जाएँगे? सी से ई पे। कहाँ जाएँगे हम लोग? सी से पी पे। अब सी देखो कहाँ है, सी आपका ये रहा, पी आपका ये रहा, सी ये रहा, पी ये रहा, दोनों को जोड़ क्या रहा है? के। दोनों लाइनों को जोड़ क्या रहा है आपका? के। तो कैसे जाएँगे? पहले सी से के जाएँगे, फिर के से पी जाएँगे। कैसे जाएँगे? सी से के और के से पी। अब देखो, क्या हम सी से के जा सकते हैं? क्या हम सी से के जा सकते हैं? नहीं जा सकते, क्योंकि रास्ता आपका बंद है यहाँ पे। <coughs> तो हम आगे बढ़ ही नहीं पाएँगे, तो आपका ये रास्ता बंद है, तो आपका ये गलत हो जाएगा, गलत हो गया। अब देखो इसके अंदर डी से एस जाना है मेरे को, कहाँ जाना है? डी से एस। अब देखो डी आपका ये रहा, एस आपका ये रहा, मुझे यहाँ से यहाँ पहुँचना है। अब क्या मैं पहुँच पाऊँगी? डी से सी गई, पहुँच गई, रास्ता खुला था, पर सी से के फिर से ब्लॉकेज आ गया, मतलब नहीं पहुँच पाऊँगी, ये भी आपका गलत हो गया। अब देखो एम से जे जाना है, कहाँ जाना है? एम से जे की तरफ। एम देखो कहाँ है, ये रहा एम, ये रहा, जे ये रहा। <coughs> कहाँ जाना है मेरे को? एम से जे जाना है। तो पहले कैसे जाऊँगी? एम से के जाऊँगी, फिर के से जे जाऊँगी। तो स्टार्ट करें, एम से गई एस, पहुँच गई, एस से गई पी, क्या जा सकती हूँ? नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपका ब्लॉकेज आ गया, तो ये भी आगे नहीं हो पाएगा, ये भी गलत।
अब मुझे जाना है P से J, कहाँ जाना है? P से J की तरफ। <coughs> P आपका ये रहा, J आपका ये रहा, P ये रहा, J ये रहा। तो जाऊंगी कैसे? पहले P से K और फिर K से J। तो P से K गई, P से K गई, क्या मैं जा पाऊंगी? नहीं, क्योंकि रास्ता यहाँ पे ब्लॉक हो गया, तो ये भी आपका गलत। तो क्या हुआ, आपके सारे के सारे आपके आंसर गलत हो गए, सारे के सारे ऑप्शंस आपके रॉन्ग है, ऑल रॉन्ग। बात समझ में आई बेटा? क्या पढ़ा रहा हूँ, टॉपिक आपका सामने लिखा हुआ है, Inequality, असमानता। पहला क्वेश्चन क्लियर हुआ? पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। अब चलते हैं कल का दूसरा होमवर्क, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। कल का दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपकी तीन Inequality थी। क्या थी आपकी? तीन Inequality. तीन Inequality थी आपकी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। ऋषभ कुमार बेटा, कॉमन डायग्राम से क्या होगा, आपका टाइम ज्यादा वेस्ट होगा। कॉमन डायग्राम से आपका टाइम ज्यादा वेस्ट होगा, इसलिए नहीं बता रही मैं आपको। एक मेथड सीखो और उसको ढंग से सीख लो, ये मेथड आपका टाइम नहीं लगाएगा। कॉमन वाले डायग्राम में क्या होगा, आपको कॉपी का यूज करना पड़ेगा बार बार, इसलिए सेवन देखो क्या है आपका, L is equals to M greater than C, दूसरा क्या है M greater than P, और तीसरा क्या है L less than K। पहली क्या है आपका K greater than P, पहला है आपका, दूसरा है K less than C, दूसरा है आपका। क्लियर हुआ? अब देखो मुझे जाना कहाँ पे है, मुझे जाना है K से P पर। कहाँ जाना है? K से P पर। अब K देखो कहाँ है, K ये रहा, P कहाँ है, ये रहा, K ये रहा और P ये रहा। अब मैं कैसे जाऊंगी? देखो इसके दो रास्ते हैं जाने के, इसके दो रास्ते हैं जाने के। देखो K से L जाऊंगी पहले मैं, K से L गई। अब देखो या तो हो कुछ ऐसा कुछ कि इन दोनों में कुछ कॉमन हो, इन दोनों में कुछ कॉमन तो है नहीं, यहाँ पे M है यहाँ पे L है, कुछ कॉमन नहीं है, पर इन दोनों में कॉमन है M। इन दोनों में कॉमन क्या है, M इन दोनों में कॉमन है, और L क्या है इन दोनों में। तो मैं क्या करूंगी, M, K से L जाऊंगी, L से M जाऊंगी और M से P जाऊंगी। लिंक बन गया। हमें क्या बिठाना, लिंक बिठाना होता है खाली।
लिंक कैसे बिठाया मैंने? के से एल गई, एल से एम गई, फिर एम से पी गई। हमें मुझे पहुँचना कहाँ पे था? पी पे पहुँचना था। देखो के से एल गई, चली गई, एल से एम गई, चली गई, फिर एम से आपका पी गई, चली गई। मतलब मैं आखिरकार पी तक पहुँच गई। अब सिंबल देखो, यहाँ पे राजा है, यहाँ पे जनता है और यहाँ पे राजा है। राजा और जनता में क्या सिंबल आएगा? राजा का। एकदम सही है। दूसरा मेथड भी सिखाऊँगी अभी, दूसरा मेथड भी सिखाऊँगी, पहले आप लोग ये वाला सीखो। अब देखो इसके अंदर देखना, अब इस वाले में देखो मुझे जाना कहाँ है? सी से के पर। कहाँ जाना है? सी से के पर। सी मेरा ये रहा और के मेरा ये रहा, सी ये रहा, के ये रहा। इन दोनों में कुछ कॉमन है? बिल्कुल है। क्या? एल कॉमन है। तो क्या करूँगी? सी से एल जाऊँगी, फिर एल से के जाऊँगी। सी से एम गई पहले, क्या मैं जा सकती हूँ? नहीं, क्योंकि रास्ता यहाँ पे बंद है, तो ये आपका गलत हो गया। इतनी बात सबको समझ में आई बेटा? दोनों सही कैसे? वीना पाल, आपका क्वेश्चन नंबर जो सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत है, सेकंड कंक्लूजन जो है वो आपका गलत है। बोथ करेक्ट कैसे हो सकते हैं? ये वाला स्टेटमेंट आपका क्या है? गलत हो गया। बिल्कुल सही आकाश वाजपेयी, ओनली फर्स्ट आपका एकदम सही होगा। इतनी बात क्लियर हुई सभी को? अब देखो इसका एक और तरीका है, पर वो टाइम ज्यादा लेता है, पर वो टाइम ज्यादा लेगा, आपको कॉपी बनाना पड़ेगा। देखो क्या है वो तरीका, वो भी सीख लो। हमारे पास ये लाइन थी, क्या है? L is equal to M greater than C, ये लाइन है हमारे पास। अब देखो यहाँ पे क्या है? एल और के है, क्या है? एल और के। ये मुँह किसकी साइड है? के की साइड है, मतलब यहाँ पे जोड़ लो एक, यहाँ पे के की साइड एक बार ये मुँह लगा के और ये चीज आपको जोड़ लो, तो क्या हुई आपको? इसको हटा दे। अब अब बचा क्या हमारे पास? एक तो ये बची इक्वेशन और एक क्या बची? ये बची। अब क्या हो गई आपकी? दो इक्वेशन बन गई। तो अब दो को इजीली सॉल्व कर सकते हो आप लोग, दो को इजीली सॉल्व कर सकते हो। इस तरह से आप लोग तीन से चार जो Inequality आती है उसको शॉर्ट में दो में चेंज कर सकते हो। आई बात समझ में? इतनी बात सबको समझ में आई कैसे हम लोग ये चीज क्वेश्चन कर रहे हैं? दोनों तरीके हैं, कैसे भी सॉल्व कर लो आप लोग। क्लियर हुआ सभी को? अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं अब। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं।
बताना क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आप लोग देंगे। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आप लोग दोगे ढंग से, और वो भी सही सही। बताओ इसका आंसर क्या होगा? तीन स्टेटमेंट है, कितने हैं? तीन है। बताओ क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या होगा? क्या है हमारे पास? A greater than, sorry B, फिर है आपके पास सी, दूसरा है ए डी, फिर है आपके पास सी लेस देन एफ। ठीक है, स्टेटमेंट है डी लेस देन सी और दूसरा है एफ ग्रेटर देन डी। बताओ क्या होगा? बताओ इस वाले का आंसर क्या होगा? देखो अब, अब जाना मुझे कहाँ है? सी से डी पर। कहाँ जाना है मुझे? सी से डी पे जाना है। ये पहला है, ये दूसरा है। अब सी देखो कहाँ है, सी मेरा ये रहा, डी कहाँ है? डी मेरा ये रहा, सी ये रहा, डी ये रहा। इन दोनों में कॉमन क्या है? ए। कॉमन क्या है? ए। तो मैं क्या जाऊंगी? पहले सी से ए, फिर ए से डी। सी से बी गई, जा सकती हूँ, मुंह खुला है, रास्ता खुला है। बी से ए गई, रास्ता खुला है, फिर ए से डी गई, पहुंच गई। अब देखो सिंबल क्या आएगा, यहाँ पे राजा है, यहाँ मंत्री, यहाँ मंत्री। सिंबल क्या आएगा? राजा का। एकदम सही है। क्या है? एकदम सही। अब ये देखो दूसरा, मुझे जाना है एफ से डी पर। कहां जाना है? एफ से डी पर। अब देखो एफ ये रहा, डी ये रहा, एफ ये रहा, डी ये रहा, पर इन दोनों में कॉमन नहीं है। तो कैसे जाऊंगी मैं? एफ से सी पे जाऊंगी, फिर सी से ए और ए से डी। आई बात समझ में? एफ से सी जाऊंगी, सी से ए जाऊंगी और ए से डी जाऊंगी। अब स्टार्ट को चलना। एफ से सी गई, पहुंच गई। सी से बी गई, पहुंच गई। बी से ए गई, पहुंच गई। ए से डी गई, पहुंच गई। मतलब मैं आखिरकार पहुंच तो गई। यहाँ पे एफ से चलना शुरू किया और मैं डी पे पहुंच गई। अब सिंबल देखो, यहाँ मंत्री, यहाँ मंत्री, यहाँ मंत्री, पर यहाँ पे क्या आ गया? राजा। एक बार राजा आ गया तो आंसर क्या होगा आपका? राजा। तो ये क्या हो गया आपका? गलत। अगर एक बार आपका राजा आ जाएगा तो आंसर क्या होगा आपका? राजा ही होगा। तो क्या होगा? फर्स्ट आपका सही है, सेकंड आपका रॉन्ग है। <clears throat> इतनी बात सबको क्लियर हुई? इतनी बात सबको क्लियर हुई कि एक बार आपका राजा आ गया तो क्या होगा? आपका आंसर राजा ही होगा, और कुछ भी आ जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं।
बिल्कुल सही दिव्यांग गुनियात कि पहुंच तो जाते हैं, पहुंच तो गए इसके अंदर, पर क्या है आपका सिंबल गलत है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब। नाइन्थ क्वेश्चन ये रहा, बताओ इसका आंसर क्या होगा अब। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं और बताओ इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है आपका बी ग्रेटर देन ई, फिर आपका सी उस इज इक्वल्स टू एफ, ठीक है। उसके बाद है आपका के एम एन क्यू, फिर है आपका के ग्रेटर देन बी। पहला क्या है आपका एन ग्रेटर देन सी, दूसरा है आपका एम बी, तीसरा है आपका एफ क्यू और चौथा है आपका सी और के। बताओ क्या होगा इसका आंसर। बेटा कंबाइन करने से क्या होगा अंजलि कि आप लोग है ना टाइम ज्यादा लोगे, इसलिए मैं नहीं सिखा रही। मैंने अभी आपको बताया भी था कंबाइन कैसे करना है, अभी मैंने आपको बताया था कंबाइन कैसे करना है, पर इससे क्या होगा, पर इससे क्या होगा आपका कि, अ, उसको टाइम ज्यादा लगेगा, कॉपी पेन का यूज करना पड़ेगा। आई बात समझ में? अब बताओ इसका आंसर क्या होगा। देखो क्या है, मुझे जाना है एन से सी पर। कहाँ जाना है मुझे? एन से स्टार्ट करना है और सी पे जाना है। एन देखो कहाँ है, ये रहा। सी कहाँ है मेरा, ये रहा। एन से स्टार्ट करना है और जाना कहाँ है, सी पे। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में कॉमन क्या है, बी ई सी एफ, कुछ भी कॉमन नहीं है। इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो क्या है, मुझे तीसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा। पहले मैं आऊंगी एन से के पर, फिर के से बी पर और बी से सी पर। आई बस समझ, क्योंकि इन दोनों में क्या है, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो मुझे क्या से अपनाना पड़ेगा, वो तीसरा रूट लेना पड़ेगा। कैसे, एन से के पे, फिर के से बी और फिर बी से सी। अब देखो एन से एम जा सकती हूँ, एम से के चली गई, के से बी चली गई और बी से ई और ई से सी। मतलब मैं आखिरकार सी से, सॉरी हाँ सॉरी एन से सी पर, क्या है, मैं एन से सी पर पहुंच तो गई। अब सिंबल देखो, मंत्री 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 मंत्री, एक जगह राजा आ गया तो सिंबल क्या आएगा, राजा का। बिल्कुल सही है, आई बात समझ में। अब दूसरा देखो, अब आप दूसरा देखो क्या है, मुझे जाना है एम से बी पर। कहाँ जाना है? एम से बी पर। एम कहाँ है? ये रहा। बी कहाँ है? ये रहा। तो जाऊंगी कैसे? एम से के जाऊंगी, के से बी। चलना स्टार्ट किया, एम से के गई पहुंच गई, के से बी गई पहुंच गई, मतलब मैं पहुंच गई। सिंबल देखो, मंत्री मंत्री, दोनों जगह क्या आ रहा है? मंत्री, और यहाँ पे भी क्या है? मंत्री, बिल्कुल सही है। अब इसमें देखो जाना कैसे है मुझे? क्यू से स्टार्ट करना है और एफ पे जाना है। कहाँ जाना है मुझे? क्यू से स्टार्ट करना है और एफ पे जाना है। क्यू कहाँ है मेरा? ये रहा। एफ कहाँ है मेरा? ये रहा। यहां से यहां पहुंचना है। कैसे पहुंचूंगी? पहले क्यू से के जाऊंगी, के से बी और बी से सी, ठीक है, वो बी से एफ। आई बस समझ तो स्टार्ट करो। क्यू से एन पहुंच गई, एन से एम पहुंच गई, एम से के पहुंच गई, के से बी पहुंच गई, फिर बी से ई, ई से सी और सी से एफ। पहुंच तो गई मैं। सिंबल देखो, एक बार राजा आ जाए सिंबल क्या आएगा? राजा का। एक बार राजा आ जाए सिंबल क्या आएगा आपका? राजा का, बिल्कुल सही है। तीसरा चौथा देखो, चौथे में क्या है? सी, सॉरी के से सी पे जाना है। कहाँ जाना है आपको? के से सी पर। के देखो कहाँ है, के ये रहा, सी ये रहा। के से बी जाऊंगी और बी से सी जाऊंगी। स्टार्ट किया चलना, के से बी गई पहुंच गई, बी से ई और ई से सी पहुंच गई। सिंबल देखो क्या है यहाँ पे, मंत्री, यहाँ राजा। एक बार राजा आ जाए सिंबल क्या आएगा? राजा का। तो ये भी आपका सही है, मतलब ऑल राइट, सारे के सारे आपके एकदम सही हैं। आई बात समझ में? क्या होगा आपका? सारे के सारे ऑप्शंस क्या हैं आपके? एकदम सही हैं। बात समझ में आई? Question number five, sorry a ninth, question number ninth आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ? जल्दी से आप लोग सभी एक बार कमेंट कर दो, जल्दी से आप सभी लोग एक बार कमेंट कर दो, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आपको क्लियर हुआ या फिर नहीं हुआ। देखो जोड़ के, कुछ लोग बोलते हैं इनको जोड़ के बताओ, तो जोड़ के सिखा देती हूँ एक बार। ये क्वेश्चन एक बार जोड़ के सीख लेते हैं, कैसे सीखेंगे, ठीक है। अब देखो ये रहा, अब देखना, जैसे मैंने ले लिया ये, ये बेस ले लिया, ये बेस ले लिया। अब देखो या तो कोने में क्या है, बी है या फिर एफ है। कोने में क्या है, बी और एफ। तो यहाँ पे कोने में क्या है, बी, मतलब ये इससे जुड़ सकता है। जुड़ेगा कैसे? इसका जो चो-, जो मुंह है वो कहाँ है, के की तरफ, और चोच कहाँ है, बी की तरफ। तो यहाँ जोड़ो, यहाँ इसका पॉइंट है और यहाँ पे के हो जाएगा। जुड़ गया, ये इससे जुड़ गया। अब ये हटा दो, अब बचा ये, ये भी इससे जुड़ सकता है। कैसे जुड़ेगा?
इसको नीचे लिख लेती हूँ, क्या है ये, के बी ई सी और एफ। ये था आपका, ये मैं नीचे लिख दिया है, ये आपका नीचे लिख दिया है, ये था आपका। अब देखो यहाँ पे कोने में के है, यहाँ भी कोने में के है, इसको इससे जोड़ दो, जुड़े कैसे, के की तरफ क्या आ रहा है आपके पॉइंट आ रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा पॉइंट, ये आ गया। फिर यहाँ एम, अब एम से अपोजिट क्या आ रहा है, एम की तरफ भी चोच आ रही है, तो क्या आएगा यहाँ पे एन, फिर एन की तरफ भी अब क्या आ रहा है पॉइंट आ रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा क्यू। तो ये पूरी आपकी एक लाइन बन गई। क्या बन गई आपकी, ये पूरी आपकी लाइन बन गई। ऋषभ कुमार बेटा कंबाइन करके इजी तो पड़ता है, पर आपका जो एग्जाम है वो कॉपी पेन पे बेस्ड नहीं है। क्या है, ऑनलाइन एग्जाम होता है, ऑनलाइन एग्जाम में क्या हो जाता है आपका स्क्रीन पे देख के करना पड़ता है। जो अभी मैंने ट्रिक बताई थी आपको, जैसे हम सॉल्व कर रहे थे, उससे क्या है आपको ऑनलाइन में कर सकते हो। इसमें क्या है आपको कॉपी पेन पे लिखना ही पड़ेगा, कॉपी पे एक बार आपको लिखना ही पड़ेगा। समझ में आई ये चीज? बिल्कुल राहुल कुमार बेटा, मैं ईदर और और नीदर नॉर भी समझाऊँगी। आप ये चीज क्लियर करके रखिए कि टॉपिक्स आपको सारे क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। समझ में आई ये चीज? क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आपको क्लियर हुआ। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। अनुराग कैसे बेटा, कोडेड भी पढ़ाऊँगी आज, आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा। आज आपका टॉपिक क्या है, क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो जिसको जो मेथड सही लग रहा है वो वैसे करो, कोई कंपलसरी नहीं है कैसे करना है कैसे नहीं, जो आपको ठीक लग रहा है मेथड उस मेथड से आप लोग करो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा टेंथ, इसका आंसर आप लोग बताओ, इस लोग का आंसर आप लोग बताओ क्या होगा, इस वाले का आंसर बताओ क्या होगा। ये आपका होमवर्क के लिए, टेंथ क्वेश्चन आपका होमवर्क के लिए अब, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन आपका होमवर्क के लिए, क्वेश्चन नंबर थर्टींथ लगा देना, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन ये वाला होमवर्क के लिए, होमवर्क में करके लेके आना। अब चलते हैं हम लोग कोडेड वाला, कोडेड Inequality देखते हैं हम लोग अब।
ये वाला आपका होमवर्क के लिए, आप लोग होमवर्क में करके लेके आइएगा, ठीक है। देखो आपको दोनों तरीके बता दिए हैं, आपको दोनों तरीके बता दिए हैं, जो आपको ठीक लगे वैसे करो, जो आपको ठीक लगे आप लोग वैसे कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा अब, हाँ ये आ गया कोडेड, क्या आ गया आपका, कोडेड वाले क्वेश्चंस आ गए। अब देखते हैं इसको कैसे करेंगे। पहला क्या लिखा है, देखो कोडेड वाले क्वेश्चन को हम लोग कैसे करना है, जो सिंबल दे रखे हैं पहले उनको लिख लो। क्या है आपका सिंबल, एट द रेट है सी, फिर ये हो गया आपका परसेंटेज, फिर स्टार, उसके बाद एट द रेट और उसके बाद आपका डॉलर। ये आपके सिंबल हैं, ये आपके सिंबल दे रखे हैं, ठीक है। अब पहले वाले सिंबल का मतलब क्या है, पहले वाले सिंबल का मतलब है P is not smaller than Q, P is not smaller than Q मतलब P बड़ा है किससे, Q से, P बड़ा है Q से। दूसरे का मतलब क्या है, P is not greater than Q मतलब P छोटा है। क्या लिखा है, P is not smaller मतलब P बड़ा है, और इसमें क्या है, P is not greater मतलब P छोटा है। <clears throat> तीसरा क्या दे रखा है स्टार का, P is not smaller और नॉट इक्वल, P क्या है, <coughs> इसका हिंदी दे रखा है क्या, हिंदी में भी क्वेश्चन लग जाएगा अभी आपका, क्वेश्चन आपका हिंदी में भी लग जाएगा। क्या दे रखा है इसका, P is neither smaller nor equal, P छोटा भी नहीं है और बड़ा भी नहीं है। इसमें क्या है, P is neither greater मतलब छोटा भी नहीं है और बड़ा भी नहीं है, मतलब बराबर हो गया। फिर P is not greater मतलब छोटा हो गया और ये हो गया। अब देखो क्वेश्चन अभी आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे रखे हैं, क्वेश्चन आपके दोनों में इंग्लिश और हिंदी। शिवानी पांडे बेटा क्वेश्चन आपका टफ नहीं है, पहले हमें क्या करना है, इन सिंबल्स को लिखना है। हमेशा आप यही करोगे जब भी आप Inequality आ जाएगी, अभी कोडेड वाली, जब भी कोडेड की Inequality आएगी पहले आप इन सिंबल्स का मीनिंग लिखोगे कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है। जब मीनिंग से लिख लोगे उसके बाद क्वेश्चन देखोगे। इतनी बात समझ में आई?
इसका मतलब क्या है पहला क्वेश्चन का? इसका अर्थ है पी क्यू से छोटा नहीं है तो क्या होगा? बड़ा होगा। जब छोटा नहीं है तो क्या होगा आपका? बड़ा होगा, तो बड़ा लिख दिया मैंने। दूसरा क्या लिखा है? क्यू, सॉरी, पी क्यू से बड़ा नहीं है। पी जब बड़ा नहीं है तो क्या है? छोटा होगा। पी क्यू से बड़ा नहीं है तो मतलब क्या होगा? छोटा ही तो होगा। तीसरे का अर्थ है आपका पी छोटा भी नहीं है और ना बराबर भी नहीं है, तो मतलब क्या है? पी बड़ा है। अब देखो इन दोनों का मतलब क्या हो गया? पी बड़ा है, लेकिन इसमें क्या लिखा है? बराबर नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा? बराबर भी हो जाएगा। आई बात समझ में? मैंने ये वाला सिंबल क्यों लगाया? क्योंकि इसमें लिखा हुआ था बराबर नहीं है। अगर ये बराबर नहीं है तो कोई ना कोई एक तो बराबर होगा, तो क्या होगा? ये वाला बराबर हो जाएगा। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्या है आपका? पी ना तो छोटा है और ना ही बड़ा है, तो क्या हो जाएगा? बराबर का हो जाएगा। लास्ट वाला क्या है आपका? पी क्यू से अधिक नहीं है, मतलब छोटा है और ना ही बराबर है और ना ही आपका बराबर भी है। बेटा फर्स्ट वाले में इक्वल क्यों लगाया मैंने? क्योंकि इस वाले में क्या दे रखा था? पी बड़ा है क्यू से, लेकिन इसमें यह भी दे रखा था बराबर नहीं है। देखो इन दोनों में से मुझे कहीं तो बराबर लगा नहीं है, ये तो आप मान के चलोगे इन दोनों में से कहीं तो बराबर लगाना है। जब यहाँ पे दे रखा है कि बराबर नहीं है तो मैंने बराबर कहाँ लगा दिया आपका? यहाँ लगा दिया। बेटा सिंबल देखो, सिंबल कौन कौन से होते हैं? ये होता है, ये हो, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। आई बात समझ में? मुझे कहीं तो इन दोनों में से कहीं तो आपको इज इक्वल से लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि सिंबल सारे आने चाहिए, सिंबल सारे आने चाहिए, तो कहीं तो मुझे लगाना ही पड़ेगा। यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया कि ये बराबर नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा? या तो बराबर या फिर बड़ा। ये चीज समझ में आई? ठीक है, अब चलते हैं इसके क्वेश्चन पे। इसका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, देखते हैं वो क्वेश्चन हम लोग कैसे करेंगे। ठीक है, बिल्कुल आकाश बाजपेयी, इसमें क्या है, बस सिंबल का ही खेल है ये, बिल्कुल ठीक बात है। ये सिंबल्स एक बार लगाने आ जाएँगे, उसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। अब इन सिंबल को डिकोड करो, अब इन सिंबल को डिकोड करो और बताओ आंसर क्या होगा।
अब इन सिंबल क्या करेंगे हम, डिकोड करेंगे और बताएंगे इनका आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, कंक्लूजन है आपका पहला, फिर दूसरा है और फिर तीसरा है ये रहा। ठीक है, अब देखो डॉलर का मतलब क्या है, डॉलर का मतलब हो गया लेस देन, मतलब एम छोटा है जे से। स्टार का मतलब क्या हुआ, बड़ा, मतलब जे बड़ा है किससे, टी से। एट the rate इसका मतलब क्या हुआ, कॉपीराइट का मतलब, अ, के बड़ा है या बराबर है किसके, टी के। ये सिंबल लगा दिए, देखो कॉपीराइट से इस सिंबल का मतलब क्या था हमारा, ये, तो मैंने ये लगा दिया। इस वाले सिंबल का, सॉरी, इस वाले सिंबल का मतलब क्या, लेस देन, तो मैंने ये लगा दिया, उसका मतलब ये हो गया। अब सेम ऐसे ही करो, स्टार का मतलब क्या है आपका, ग्रेटर देन, डॉलर का मतलब क्या है आपका, लेस देन, और डॉलर का मतलब वापस से वही है एम लेस देन के। अब वही बन गया जो अभी हमने पढ़ा था, क्या है, के से जे पे जाना है, कहाँ जाना है, के से जे पे जाना है। तो देखो के ये रहा और जे ये रहा, के से टी पे जा सकती हूँ, फिर टी से जे पे नहीं, के से टी पे जा सकती हूँ पर टी से जे पे नहीं, रास्ता बंद है, तो ये आपको गलत हो गया। अब टी से एम, टी से एम कैसे जाऊंगी, टी ये रहा एम ये रहा, कॉमन जे है, टी से जे नहीं जा सकती, ब्लॉकेज आ गया, टी से जे नहीं जा सकती क्योंकि ब्लॉकेज आ गया, ये भी गलत हो गया। के से एम कहाँ जाना है, के से एम, के देखो कहाँ है अब, ये रहा, के ये रहा, एम ये रहा, तो पहले के से टी, टी से जे, फिर जे से एम, तो के से टी गई, टी से ये जे नहीं जा सकती, मतलब ये भी गलत। क्या हो जाएगा आपका आंसर, ऑल रॉन्ग। क्या हो जाएगा आपका आंसर, क्या आंसर हो गया इसका, ऑल रॉन्ग आपका आंसर हो गया, तीनों के तीनों आपके गलत हो गए। इतनी बात समझ में आई सभी को? बिल्कुल सही। देखो आपको कोई मतलब नहीं है सारे गलत हो रहे हैं या फिर सारे सही हो रहे हैं, आपको आंसर सही मार्क करना है। अब हमें क्या मतलब है कि सारे सारे आपको गलत हो गए, तीनों आपके ऑप्शन गलत हो गए, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। बिल्कुल सही, इसका आंसर क्या होगा, ऑल रॉन्ग। अब इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नेक्स्ट देखते हैं इसका। नंदिनी कुशवाहा बेटा अभी और भी क्वेश्चन देखेंगे और एक्सप्लेन होगा ढंग से, अभी हम लोग इसमें और भी क्वेश्चन देखेंगे और ज्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 देखो, बताओ इसका आंसर क्या होगा।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो और बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा अब। सेम सिंबल्स का यूज होना है आपका, बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा अब। क्या है? H at the rate B, B copyright R, A dollar R, ठीक है। फिर कंक्लूजन क्या है पहला आपका? बी स्टार ए, दूसरा क्या है आपका? आर ये और एच, और तीसरा है ए डॉलर एच। अब क्या करना है आपको? सारे के सारे, सारे के सारे आपको डिकोड करने हैं। करो। एट द रेट का क्या है? Is equals to H is equals to B. Copyright का क्या है? Greटर देन B greater than R. Dollar का मतलब क्या है आपका? Less then A less than R. Same करो इसको। स्टार का मतलब क्या है? B greater than B greater than A. Dollar का मतलब क्या हुआ? लेस देन। और परसेंटेज का मतलब क्या हुआ? Less than. अब करो, अब मुझे जाना है बी से ए, बी से बी कहाँ है? ये रहा, ए ये रहा। तो कैसे जाऊंगी? बी से आर जाऊंगी, आर से ए पहुंच गई। सिंबल क्या आएगा? मंत्री और राजा, राजा का, बिल्कुल सही है, ठीक, क्लियर हुआ। अब दूसरा देखो, जाना मुझे कहाँ है? एच से आर, एच ये रहा, आर ये रहा। एच से बी गई, बी से आर, कहाँ गई? एच से बी गई, बी से आर। सिंबल क्या है आपका? जनता और मंत्री, क्या आएगा? मंत्री, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखो, अब मुझे जाना कहाँ है? एच से ए, एच कहाँ है? ये रहा, ए ये रहा। कह जाऊंगी? एच से बी गई, बी से आर गई, आर से ए गई, पहुंच गई। सिंबल क्या आएगा? राजा। एक बार राजा आ गया तो क्या आएगा? राजा ही। तो आंसर क्या होगा? ये भी सही, मतलब सारे के सारे सही है, ऑल करेक्ट आपका सही आंसर होगा। प्रतीक श्रीवास्तव बेटा, ये चीज सिर्फ बैंक में नहीं आती, ये चीजें आपको इन पेपर्स में भी आती हैं। अगर आपने लास्ट में पेपर्स दिए हैं आपको अभी रिसेंटली अगर आपने पेपर दिए हैं तो आपको पता होगा कि ये आपके एग्जाम्स में आती हैं, ठीक है। आई बात समझ में? ये बात समझ में आई कि क्या होगा इसके अंदर, इस तरह से ये बनेगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका? All correct.
जल्दी से एक बार सभी लोग कमेंट कर दो, ये चीज आपको क्लियर हुई या नहीं हुई। जल्दी से आपको कमेंट कर दो आप सभी लोग कि ये वाली चीज आपको क्लियर हुई या फिर नहीं हुई। बिल्कुल अमित को बेटा देखो, आप ये मान के चलो कि अभी ये पैटर्न जो चेंज हुआ है उस चेंज पैटर्न में यही चीजें आनी है आपके, यही चीजें आनी है, चाहे बाद में आपको अफसोस ना हो इस चीज का कि काश पढ़ लेते। इजी टॉपिक है, कुछ भी नहीं है इन टॉपिक्स के अंदर, पर ये आजकल आपके सिलेबस में ऐड हो चुके हैं, ठीक है। बिल्कुल आकाश वाजपेयी बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इसके एग्जाम में आरपीएफ के सिलेबस में भी आए, आरपीएफ में नहीं था ये सिलेबस में, पर आरपीएफ के एग्जाम में ये क्वेश्चन तीन से चार आए थे। तीन से चार क्वेश्चन बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं next question, question number sixteen, question number sixteen देखते हैं इसमें। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो, बताओ इस वाले क्वेश्चन का आप लोग आंसर दो। अब अब आप लोगों का आंसर आना चाहिए। इतने तीन क्वेश्चन कर चुके हैं, इसमें सेम टाइप के तीन क्वेश्चन कर चुके हैं। अब आप लोग आंसर दो इसका क्या होगा। अब, अब आप लोग आंसर दो, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर बताओ क्या होगा। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर बता दो क्या होगा। बिल्कुल शिवांगी पाठक, ये, ये चीजें आपकी वीडियो के पेपर में भी आई थी। अब मान के चलिए ये सिलेबस में ऐड हो चुकी हैं, ये आपका आने लग गया सिलेबस के अंदर। बताओ इसका आंसर क्या होगा सिक्सटीन्थ का। सिक्सटीन वही पहले क्या करो, सिंबल बनाओ, क्या है जेड एफ, फिर एफ डॉलर एम और एम, ये वाला सिंबल, उसके बाद हो गया के। इसमें पहला कंक्लूजन क्या है आपका, के स्टार एफ, दूसरा क्या है के स्टार जेड, तीसरा क्या है जेड स्टार एम। अब देखो कॉपीराइट का मतलब क्या हो गया आपका, greater than Z greater than F, इसका मतलब क्या हुआ less than F less than Q, इसका मतलब क्या हुआ आपका greater than M greater than Q.
आपको समझ आ रहा है कि मैं ये सिंबल कैसे बना रही हूँ? देखो इसमें मत, इसका मतलब क्या है, ये है, मतलब जो आगे है वो आगे लिखा हुआ है, जो पीछे है वो पीछे लिखा हुआ है। इस तरह से बना रही हूं मैं। जो पहले लिखा है उसको पहले लिख दिया और जो आखिरी में लिखा है वो आखिरी में लिखा जाएगा। उसके बाद जो सिंबल आएगा वो बनाना है हमको। आई बात समझ में? अब देखो इसमें क्या है, स्टार का मतलब क्या है, ग्रेटर देन, मतलब K greater than F, K greater than Z और Z greater than M। अब देखो पहले मुझे जाना कहाँ है, K से F। K कहाँ है मेरा, सॉरी यहाँ पे K आएगा। K कहाँ है, ये रहा, F ये रहा। तो K से F जाना है तो K से M जाऊंगी। क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, M K Z F F M, sorry यहाँ पे M आएगा, ठीक है। अब आइए देखो क्या है, मुझे जाना है K से F, तो K से M जाऊंगी, M से F, K से M गई, M से F गई। सिंबल क्या आएगा, राजा मंत्री, राजा का। क्लियर हो गया। अब देखो K से Z जाना है, K से Z जाऊंगी कैसे, K से M, M से F, F से Z नहीं जा सकती, क्यों, क्योंकि यहाँ पे रास्ता ब्लॉक हो गया, तो ये गलत हो गया। अब Z से M, अब जाना कहाँ है, Z से M, Z से F गई, पहुंच गई, F से M नहीं जा सकती, क्यों, क्योंकि रास्ता आपका बंद है, तो ये भी आपका गलत हो गया। मतलब केवल पहला वाला सही है, क्या है आपका, सिर्फ फर्स्ट वाला आपका सही है, बाकी सारे आपके गलत हो गए। क्या है आपका, फर्स्ट वाला आपका जो कंक्लूजन है वो एकदम सही है, सेकंड और थर्ड आपके गलत हो गए। आई बात समझ में आप सभी को? ये थे आपके सेकंड टाइप के क्वेश्चंस। ये दो टाइप के क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अब चलते हैं तीसरे टाइप का, क्वेश्चन नंबर 21 लगाना आप। अब चलते हैं हम लोग तीसरे टाइप के क्वेश्चन पे जो आपके एग्जाम्स में आते हैं। तीसरा टाइप देखते हैं जो आपके एग्जाम्स में आता है, ठीक है, बिल्कुल सही है चंदा कुमारी, शिवानी, कोई बात नहीं, शिवानी पांडे अगर गलत हो रहे हैं और प्रैक्टिस कीजिए, आराम से सही होंगे आप लोग, और प्रैक्टिस कीजिए, आराम से सही हो जाएंगे। अब चलते हैं तीसरा टाइप जो आपके एग्जाम्स में आता है। अब देखते हैं हम लोग तीसरा टाइप जो आपके एग्जाम्स में आता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर 24 ये रहा आपका डिस्प्ले में। बताओ इसमें से कौन सा वाला सही है। ये आपका तीसरा टाइप का क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में आता है। 21 लगाना था, 21।
क्वेश्चन नंबर अभी आपका थर्ड टाइप का क्वेश्चन आएगा, ये तो वही है जो अभी हम पढ़े थे, ये तो वही क्वेश्चन है जो अभी हमने पढ़ा था। अभी क्वेश्चन आएगा आपका तीसरा टाइप का, जो आपका न्यू क्वेश्चन है और जो आपके एग्जाम में आता है, टाइप थ्री। Inequality में टाइप थ्री देखेंगे हम लोग अब। ये रहा आपका Inequality में टाइप थ्री, ये रहा आपका। बताओ इसका आंसर क्या होगा, पहले आप लोग बताओ इसका आंसर क्या हो सकता है, फिर मैं बताऊंगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आपका स्क्रीन पे है, ये आपका टाइप थ्री है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। बताओ इसका आंसर क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर का ट्वेंटी वन का आंसर बताओ क्या होगा इसका आंसर। अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया। हमसे पूछा गया है क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, P greater than S, ये वाली कंडीशन किस वाले में एकदम गलत होगी, किस वाले में, किस में, देखिए बिल्कुल गलत होगी। पहला क्या है, P Q लिख देती हूँ एक बार मैं, दूसरा है S R Q P, फिर क्या है R P Q S, फिर है S Q R P, फिर है आपका S Q R dash P. ये आपका क्वेश्चन है। ये आपका क्वेश्चन हमसे पूछा क्या है, ये वाली कंडीशन किसमें फॉल्स होगी। फॉल्स का मतलब क्या है, मुझे जाना कहाँ है, P से S, P से S, जहां पे मैं P से S नहीं पहुंच पाऊंगी वही आपकी फॉल्स हो जाएगी। अब चलना स्टार्ट करो, P से Q गई, Q से R, R से S पहुंच गई। सिंबल क्या है, राजा आ गया, राजा सिंबल है, ये तो एकदम सही है। दूसरा क्या है, P से S, P से Q गई, Q से R गई, R से S गई, P से S पहुंच गई, सिंबल क्या आएगा, राजा, तो राजा इसमें आ गया। अब ये रहा P, P से Q गई, Q से S गई, पहुंच गई, सिंबल क्या आएगा आपका, राजा, ठीक है। अब ये रहा P से R गई, R से Q, यहां नहीं पहुंच पाऊंगी, यहां मैं नहीं पहुंच पाऊंगी, क्यों, क्योंकि यहाँ पे रास्ता ब्लॉक हो गया। तो ये वाला आपका गलत है और यही आपका सही आंसर हो जाएगा, ए बी सी और डी। डी आपका सही ऑप्शन है। डी वाले ऑप्शन में मैं P से S नहीं पहुंच सकती। आई बात समझ में? एक ये वाले क्वेश्चन भी आपके एग्जाम्स में आते हैं।
<coughs> हमसे पूछा जाता है किसमें ऐसा होगा कि हम ये काम नहीं हो पाएगा। इसी में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। सेम यही टाइप का एक अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22। <coughs> बिल्कुल सही है, 21 का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि डी वाले ऑप्शन में मैं पी से एस तक नहीं पहुँच सकती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी में हम लोग अब। अनुराग कैसे बेटा, क्वेश्चन हलवा था फिर भी लोग गलत कर देते हैं इस क्वेश्चन को भी। ये क्वेश्चन आपके एक एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आता है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन क्या है आपका, ए, इसको समझो और बताओ क्या होगा। <coughs> इस क्वेश्चन को समझो और बताना क्या होगा इसका आंसर। इस क्वेश्चन को समझो और बताओ इसका आंसर क्या होगा। इंग्लिश में हटा दो। हाँ, इस क्वेश्चन को समझो और बताओ इसका आंसर क्या होगा। मुझे क्वेश्चन में क्या बताना है कि ये दोनों कंडीशन, ये दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, ये दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। कैसे ट्रू होगी ये वाली कंडीशन? हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि ये कंडीशन, ये दोनों कंडीशन क्या होनी चाहिए, ट्रू होनी चाहिए। बताओ कैसे ट्रू होगी? मुझे जाना कहाँ है, ए से डी पे, ए से डी पे जाना है। मेरे को ए से डी पे आसानी से पहुँचना है। कैसे पहुंचूँगी? या तो देखो ए से चलना स्टार्ट किया, ए से बी गई पहुँच गई, बी से सी गई पहुँच गई। अब सी से डी पे जाने पे जाने के लिए मुझे क्या क्या सिंबल चाहिए होंगे? या तो ये वाला, या फिर ये वाला, या फिर ये वाला। इन तीनों में से कोई भी सिंबल आ जाए तो मैं ए से डी पे पहुँच सकती हूँ। ठीक है, कोई भी आ जाए। अब देखो इनके बीच में सिंबल क्या आ रहा है, राजा, इनके सॉरी मंत्री, क्या सिंबल आ रहा है, मंत्री। तो मतलब ये वाला सिंबल तो नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि एक बार राजा वाला सिंबल आ जाए तो सिंबल क्या आता है, राजा का, पर इसमें क्या आ रहा है, मंत्री, तो ये तो आएगा नहीं। इन दोनों में से कोई एक सिंबल होगा। दूसरा क्या है, मुझे पहुँचना है एफ से सी पर। दूसरा क्या है, मुझे पहुँचना है एफ से सी पर, और आसानी से पहुँचना है एफ से सी पर। कैसे पहुंचूँगी? एफ से ई गई पहुँच गई, ई से डी गई पहुँच गई। अब डी से सी पे जाने के लिए क्या होना चाहिए, या तो ये वाला, या फिर ये वाला, या फिर ये वाला। कौन सा होना चाहिए? इन तीनों में से ये होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से पहुँचने के लिए ये वाला सिंबल होना चाहिए। अब देखो इसके, इस वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग ये वाले सिंबल मैच कर रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग ये वाले मैच कर रहे हैं। इन दोनों में कॉमन सिंबल क्या है? ये वाला। इन दोनों में कॉमन सिंबल क्या है? ये वाला। तो आंसर क्या होगा? ये वाला सिंबल हो जाएगा। आपको दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करवानी है। इस वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या है? ये वाले सिंबल मैच कर रहे हैं। इस वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग ये तीनों मैच कर रहे हैं। ये सारे तो आएँगे नहीं, इन दोनों में जो कॉमन सिंबल होगा वो आपका आएगा। तो क्या आएगा आपका? Is equals to वाला। आई बात समझ में? अब इसी के दो क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए, question number next two questions आपके होमवर्क के लिए, ठीक है। नेक्स्ट टू क्वेश्चंस आपके इसमें होमवर्क के लिए हैं। अब आई बात समझ में ये चीज? बेटा आपको ये चीज बतानी है इसके अंदर कि इसके अंदर ऐसा कौन सा सिंबल पुट करें जिससे, जिसकी वजह से ये दोनों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो जाए, जिसकी वजह से ये दोनों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो जाए। क्लियर हुआ सभी को? ठीक है, एक बार आप लोग वापस से ट्राई करना, वरना कल कल एक बार वापस से ये क्वेश्चन कर लेंगे। एक बार आप लोग वापस से वीडियो देख के ट्राई करना इस क्वेश्चन को, और नहीं समझ में आता है आप कमेंट कर देना, तो कल एक बार ये वाला क्वेश्चन हम वापस से देख लेंगे। ठीक है, तो आप कोशिश जरूर कीजिएगा क्वेश्चन करने की। बिल्कुल रुपेश शर्मा, यही क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आएँगे ऐसे ही। ठीक है, क्लियर हो गया आप सभी को? ये आपके क्वेश्चंस हैं। बिल्कुल ये थोड़ा दिमाग यूज करने वाली चीजें हैं, एक बार आप लोग कोशिश कीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा ये टॉपिक। ठीक है, और नहीं होता है तो एक बार आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं कल आपको ये वाला क्वेश्चन वापस से एक्सप्लेन कर दूँगी। ठीक है, क्लास को हम लोग यहीं पे ऑफ करते हैं। आज आपका Inequality फिनिश हो गया है, कल हम टेस्ट लेंगे। कल क्या होगा? टेस्ट होगा, और जितना अभी तक पढ़ा दिया है सारे टॉपिक्स आएँगे, तो एक बार ढंग से रिवाइज करके आना। ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे आपके इस टेस्ट में, बीस में से बीस लाने का आपको ट्राई करना है। ठीक है, तो क्लास हम यहीं पे ऑफ करते हैं। अगर क्लास अच्छी लगी हो आपको तो आप ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिएगा, और जितना ज्यादा हो सके उतना लाइक कीजिएगा, और जो भी लोग न्यू हैं, आज पहली बार ये चैनल देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.